गोरकपुर न्यूज के सर्प्रायो जख है मठकू मंगलम टावर गोलगर गोरकपुर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादिन से मुख्यमंत्रियों के आदितिनात ने किया निगरानी समीती के प्रतिनिधियों से समवाद कहा लोगों को करेज जागरुक लगाए कुरोना संक्रमन पर लगा वर्दी का धोस दिखा कर दरोगों ने घर में घुसकर की योती से छेड़ खाने गीटा थाने में दर्जवा मुकत्मा एसपी ने कहा बहराईश में तैना थे दरोगा मुकत्मा दर्जव कर की जा रही है अगरिम कारवाई ओनर गिलिंग के मामले में धाना चिलो अताल पर पंजिक लित हत्या के अभियोग में पुलिस ने नौ अभियुक्तों को किया गरफतार भेजा जेल कैंट धाना इस्ते तेक नीजी अस्पताल में कोरोना पॉस्टिव मरीज की मौत के बाद अस्पताल कर्मियों और पीरित परिजनों के बीच जम कर हुआ बवाल परिजनों ने पैसे के लेंदेन का लगाया आरोप सियो कैंट ने कहा दोनों पक्षों की तरफ से मिली तहरीर के आधार पर जाच कर की जाएगी कारेवाई गोरेकूर में बुद्धवार को मिले 1269 नए कोरोना संक्रमित मरीज एक की हुई मौत जिले में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या हुई 49403 अब तक 434 कोरोना संक्रमित मरीज गवा चुके हैं अपनी जान 9783 हो गए एक्टिव मरीज स्यमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने की पुष्ची नगरायक ने बुद्धवार को किया बावा मुक्तेश्वर नाथ मुक्ती धाम अंतेश्टी अस्थल का निलक्षन कहा कोवीड के मृतिकों के लिए निशुल्क है दाह संस्काल की विवस्ता किसी को ना दे कोई धनरासी त्रियस्तरी पंचाय सामान निर्वाचन के मतगर्ना कार्मिकों का तीन दिवस्य प्रसिक्षड हुआ सुरू मुक्ते प्रसिक्षक ने कहा दो मई को कार्मिक विकास खंड पर पहुँचकर कराएंगे मतगर्ना जर्पत में जिला अस्पताल सहित अंठावन बूतों पर 45 साल से उपर के 3602 नागरिकों का किया गया कोवीड का वैक्सिनेशन सोसल डिस्टेंस के साथ लोगों निकराये वैक्सिनेशन नहीं होई कोई दिक्कत मांदे और ड्यूटी में निरंतर्ता बनाए रखने की मांग को लेकर जिला चिक साले में चतुर स्रेडी पद पर कारेरत आउट्सोर्सिंग कर्मियों ने किया प्रदर्शन मांगों को पूरा करने की की मांग और कुरोना संक्रमट पर प्रभावी लगाम लगाने के दिश्चिगत लगाए गया नाइट कर्फियू बुद्दवार को भी रहा लागू जंता स्वैम कर रही है कर्फियू का पालन सियोकेंट ने कहा नाइट कर्फियू का उलंगन करने वालों पर होगी कड़ी कारवाही कर्फियू का उलंगन ऐसी कर्फियू